Hello everyone, I welcome you all on my YouTube channel. आज लेक्चर टू की बात करेंगे जिसमें क्या-क्या कंटेंट रहने वाला है, तो weather and climate, micro climate, formation and classification of clouds and dryland agriculture. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। लेक्चर वन तो बेसिक्स था और उसमें कुछ ज़्यादा समझाने जैसा नहीं था, लेकिन ये लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलो जल्दी से शुरू करते हैं और हो सके तो आप नोट्स भी बनाया कीजिए साथ में। तो सबसे पहले मेटेरियोलॉजी होता क्या है, तो ये ग्रीक, अ, वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है मेटियोरो, जिसका मतलब होता है earth surface, above the earth surface, मतलब एटमॉस्फेयर की बात कर रहे हैं। तो एटमॉस्फेयर में जितने भी हैपनिंग्स हो रहे हैं उनका स्टडी करना ही मेटेरियोलॉजी है। अर्थ का क्या शेप है, तो इलिप्टिकल शेप है। वेदर एंड climate होता क्या है, तो सीधी सीधी बात है कि वेदर है जो एक छोटे से एरिया के लिए डिफाइन किया जाता है। Uh, it is the state of atmosphere at a given place and at a given instant of time. मतलब आज का वेदर क्या है, तो हॉट वेदर है, आज क्लॉडी है, सनी है या रेनी है, तो ये हमारा वेदर है। लेकिन climate जो क्या है, तो ये वेदर कंडीशन का समेशन, लाइक बहुत टाइम से जो वेदर कंडीशन रहता आया है उसको एनालाइज, एनालाइज करने के बाद फिर हम लोग climate के बारे में बोलते हैं कि हाँ ये ट्रॉपिकल climate है, मतलब कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो ठंड हो जाती है। ये टेम्परेट है, मतलब हमेशा ठंडी होती है। तो इस तरीके से वो जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट देखते हैं ना वेदर कंडीशन का, उसको climate बोलते हैं। तो summation of weather condition over given region during comparatively longer period is called climate. अब हम, अ, डिफ्रेंशिएट करेंगे कि वेदर एंड climate में क्या डिफरेंस है। तो वेदर को मैंने बोला कि ये टिपिकल फिजिकल कंडीशन है ऑफ द एटमॉस्फेयर, एक छोटे से एरिया का ये टिपिकल फिजिकल कंडीशन है। climate क्या है, जनरलाइज्ड कंडीशन है, लाइक ओवर ईयर ईयर्स देखते हैं और उसमें फिर बताते हैं कि climate किसी जगह का क्या है। ठीक है, changes from place to place even in a small locality, मतलब थोड़े दूर में जाओगे, लाइक दस किलोमीटर चले गए तो वहाँ पे वेदर कुछ और होगा, लेकिन climate जो है वो over a large region different होगा, सॉरी सेम होगा, मतलब कि डिफरेंट होने के लिए इसमें बहुत बड़ा रीज़न चाहिए। चेंजेस अकॉर्डिंग टू टाइम, मतलब वेदर है वो छो-, थोड़े थोड़े टाइम से चेंज होता रहता है, लेकिन climate को चेंज होने के लिए ईयर्स लगते हैं। फोर्थ नंबर का जो पॉइंट है वो इम्पोर्टेंट नहीं है। फिफ्थ में क्या है कि weather affect crop growth, development and yield are decided by weather in a given season. Climate से क्या डिसाइड होगा, तो selection of crop suitable for a place is decided based on climate of the region. और ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट हो जाता है कि यदि हमें सूटेबल क्रॉप क्या है, कहीं का क्रॉपिंग पैटर्न देखना है तो उसके लिए क्या देखेंगे, तो हम climate देखेंगे। लेकिन क्रॉप का ग्रोथ कैसा है, डेवलपमेंट कैसा है, उस साल का यील्ड कैसा होगा, तो ये वेदर कंडीशन पे डिपेंड करता है।
ठीक है। और ये शॉर्ट टर्म के लिए होता है वेदर, और जो climate होता है वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है। इसीलिए लॉन्ग टर्म एग्रीकल्चर प्लानिंग के लिए climate का यूज़ किया जाता है। शॉर्ट टर्म प्लानिंग के लिए कि इरिगेशन करना है या नहीं करना है, इस टाइप की चीज़ों के लिए वेदर, अ, देखते हैं हम लोग। फिर क्लाइमेटोलॉजी क्या है? The science dealing with the factor which determine and control the distribution of climate over the earth surface. तो इसमें ऐसा कुछ है नहीं, अर्थ सरफेस के ऊपर जितने भी climate का डिस्ट्रीब्यूशन है उसको, अ, देखना एंड डिटरमाइन करना ये क्लाइमेटोलॉजी में आता है। ये ज-, किस किस फैक्टर्स पे डिपेंड करता है ये सब, वो क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ते हैं। माइक्रो climate क्या है? तो किसी भी एरिया का डिस्टिंक्ट, अ, फीचर जो हो गया वो हो गया आपका micro climate. Micro climates are distinct localized climate of a small scale area that differs from general prevailing climate of the region. मतलब कि मान लिया जाए कि आप कहीं पे, अ, ट्रॉपिकल, अ, climate वाले रीजन में, वहाँ पे बहुत गर्मी हो रही है, लेकिन कहीं पे एक ऐसा पेड़ वेड़ लगा हुआ है, वहाँ पे आपको छाया मतलब कांस्टेंट है वहाँ पे, तो वो क्या होगा कि ओवर the, अ, जो एरिया होगा उसमें से सबसे ठंडा प्लेस वो होगा। तो वो जो माइक्रो climate है वो तो ठंडा है, लेकिन ओवरऑल जो climate है वो गर्म है। तो ये माइक्रो climate है वो चेंज होता है और जो जनरल क्लाइमेटिक कंडीशन है उससे डिफर कर सकता है। फिर एग्रीकल्चर मेटेरियोलॉजी क्या है? तो study of those aspect of meteorology that have direct relevance to agriculture. अब थ्री, अ, स्फेयर्स की बात कर लें कि अर्थ है, चलो ये अर्थ है, अब अर्थ है उसमें बहुत सारे ओशन है, बीच बीच में कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है। तो ये जो कॉन्टिनेंट्स हैं, ओशन है, इसको हाइड्रोलॉजी बोलेंगे, हाइड्रोस्फेयर। जो, अ, हमारा कॉन्टिनेंट है उसमें नीचे रॉक्स वगैरह होंगे तो वो लिथोस्फेयर हो जाएगा। एंड जो ऊपर का हम लोग पढ़ते हैं, जो एटमॉस्फेयर की बात कर रहे हैं अभी, जो पूरा गैसियस पोर्शन है अर्थ सरफेस के ऊपर का, तो वो हो गया हमारा एटमॉस्फेयर। तो इन, अ, अर्थ को थ्री स्फेयर्स में बांटे हैं। एटमॉस्फेयर क्या है? तो colourless, odourless and tasteless, uh, tasteless physical mixture of gases which surround the earth on all sides. फिर बात करते हैं कि कंपोजिशन क्या है एटमॉस्फेयर का। तो ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ऑक्सीजन कितना परसेंट है, आर्गन कितना परसेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड कितना परसेंट है, मतलब किसी किसी छोटे मोटे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और कभी-कभी बड़े एग्जाम में भी कुछ ऐसे ही, अ, छोटे से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो, अ, नाइट्रोजन है वो, अ, सबसे ज़्यादा है, सेवेंटी एट परसेंट है। ऑक्सीजन आपको ट्वेंटी वन के आसपास याद रखना है, उतना है। आर्गन है वो zero point nine three percent है। कार्बन डाइऑक्साइड है जो zero point zero three three percent है, एंड अदर्स है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में है।
स्ट्रक्चर क्या है एटमॉस्फेयर का, तो इसको भी डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में बांटे गए हैं, उसी लेयर्स के बारे में अब पढ़ेंगे। सबसे जो नीचे का लेयर हुआ वो ट्रोपोस्फेयर हुआ, और जो ट्रोपोस्फेयर है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट तो सारे स्फेयर्स हैं, लेकिन ये जो मेन जो फेनोमेनन्स हो रहे हैं आपके, लाइक हम लोग जो फेनोमेनन देखते हैं कि रेन हो रहा है, इस टाइप के जो फेनोमेनन्स जो मेनली हो रहे हैं वो हमारा ट्रोपोस्फेयर में हो रहा है। ट्रोपो मीन्स क्या हुआ, मिक्सिंग और turbulence, and sphere means region. इसका हमने ब्रेक कर दिया ट्रोपो एंड स्फेयर को, तो ट्रोपो मीन्स मिक्सिंग और turbulence and sphere means region. Various type of cloud, thunderstorm, cyclones, anti cyclones occur in this sphere. और ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि साइक्लोन किस स्फेयर में बनेगा, तो ट्रोपोस्फेयर में। क्लाउड्स किसमें पाए जाते हैं, तो ट्रोपोस्फेयर में। जैसे रेन, रेन जैसे चीज़ें होती हैं वो कौन से स्फेयर में होती हैं, तो ट्रोपोस्फेयर में। तो ये इस टाइप का छोटा छोटा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। उस टाइम पे हम सोचते हैं अच्छा हमारे ट्रोपोस्फेयर में हो रहा था या स्ट्रेटोस्फेयर में हो रहा था। तो इसको ध्यान रखना है कि जितने भी इस टाइप की चीज़ें हो रही हैं ना, ये सारे ट्रोपोस्फेयर में ही हो रही है। There is a decrease of temperature with increasing elevation at a mean lapse rate. देखो हम लोग जैसे जैसे ऊपर की ओर जाते हैं, बढ़ते हैं ट्रोपोस्फेयर में, तो धीरे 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 करके ना हमारा टेम्परेचर डिक्रीज होता नजर आता है। टेम्परेचर डिक्रीज होगा जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होगा। तो, तो इसको बोलते हैं जिस रेट से ये डिक्रीज हो रहा है उसको बोलेंगे लैप्स रेट। और लैप्स रेट का वैल्यू क्या है, तो 6.5 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर, या फिर 1000 फीट में भी पूछा जाता है तो 3.6 डिग्री फ़ारेनहाइट पर 1000 फीट। अब उसके बाद करें, बाद बात करेंगे दूसरे, जो लेयर है उसका, तो स्ट्रेटोस्फेयर। और स्ट्रेटोस्फेयर में ही ओजोन का लेयर आपको देखने को मिलेगा, इसीलिए इसको ओजोनोस्फेयर भी बोलते हैं। ये कहाँ से कहाँ तक है वो है, मैं बता दूँ, ट्रोपोस्फेयर है वो 8 से लेके 18 किलोमीटर तक वैरी करता है, ठीक है। और जो स्ट्रेटोस्फेयर है वो 18 टू 50 किलोमीटर तक वैरी करता है। ये सीट है फोटोकेमिकल रिएक्शन का, जितने भी फोटोकेमिकल्स रिएक्शन होते हैं ना वो सारे के सारे स्ट्रेटोस्फेयर में होते हैं। और ये अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब करने वाला स्फेयर यही है जो कि ओजोन लेयर है वो एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए स्ट्रेटोस्फेयर में ही वो है, इसीलिए इसको बोलेंगे ozonosphere and it absorb ultraviolet rays. अब बात करते हैं मेजोस्फेयर का। मेजोस्फेयर क्या है, तो stratosphere and mesosphere are separated by a narrow transition called stratopause. देखो ये सिर्फ इसी में नहीं होता, जैसे सबसे नीचे क्या है ट्रोपोस्फेयर, फिर स्ट्रेटोस्फेयर, फिर मेजोस्फेयर, तो इन सभी को एक लेयर है जो कि डिवाइड कर रहा है, तो इसको हम पाउज बोल देते हैं कि यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है ना कि आप थोड़े हाइट पे जाओ ऊपर या नीचे तो क्या होता है कि टेम्परेचर उसका कांस्टेंट होता है। जैसे ट्रोपोस्फेयर में जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं तो टेम्परेचर हमारा डिक्रीज हो रहा है, स्ट्रेटोस्फेयर में जैसे जैसे ऊपर जाएँगे टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा, लेकिन जो ये बीच का जो डिवाइडिंग लेयर्स होते हैं ना उसको ट्रोपोपॉज बोलते हैं, यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। ये एक्सटेंड कहाँ तक करता है, तो 80 किलोमीटर तक मेजोस्फेयर एक्सटेंड करता है।
अब बात करेंगे आयनोस्फेयर या थर्मोस्फेयर का। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि आप मोबाइल फ़ोन चला रहे हो, आप टीवी चला रहे हो, रेडियो चला रहे हो, तो ये सारे के सारे इसी स्फेयर की वजह से हैं। जितने भी वेव्स होते हैं ना, वो रेडियो वेव्स वो जाते हैं ऊपर और रिफ्लेक्ट होकर जब वापस आते हैं, जिससे कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश होता है, जिससे हमारे और आपके बीच में भी कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश हुआ है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारा थर्मोस्फेयर या आयनोस्फेयर बोलते हैं। ये वार्मेस्ट लेयर है आ, हमारे पूरे स्फेयर्स का, पूरे लेयर्स का। एटमॉस्फेयर का सबसे वार्मेस्ट लेयर है थर्मोस्फेयर। ये it is the height of about 80 to 400 kilometre and it reflect radio waves. उसके बाद फिर है एक्सोस्फेयर। एक्सोस्फेयर वो लेयर है जहाँ पे ऑलमोस्ट आपका जो एयर डेंसिटी है वो ऑलमोस्ट नील हो गया है और हाइड्रोजन एंड हीलियम गैसेस ही सिर्फ हैं जो प्रीडोमिनेंट है इधर आउटर मोस्ट रीजन में, क्योंकि ये दोनों ही लाइट गैसेस हैं और लाइट गैसेस कहाँ जाएंगी तो ऊपर जाएंगी, तो इस लेयर में जो भी है वो हाइड्रोजन एंड हीलियम है प्रीडोमिनेंटली। अब बात करते हैं कि what are the weather elements. तो वेदर एलिमेंट्स क्या क्या हैं, तो सोलर रेडिएशन है, एयर टेम्परेचर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, विंड मूवमेंट है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, प्रेसिपिटेशन एंड Clouds है। ये सारे के सारे क्या हैं, तो हमारे वेदर एलिमेंट्स हैं। अब देखते हैं, ये देखो डायरेक्ट यहाँ पे टॉपिक छूट गया है, लेकिन किस तरीके से ट्रैवल करता है लाइट एंड हीट। तो इन तीन तरीकों, सॉरी लाइट तो किसी भी तरीके से ट्रैवल कर सकता है, लेकिन जो हीट है वो किस तरीके से ट्रैवल करता है, तो तीन मेथड से करता है, conduction, convection and radiation. These are the method of transmission of heat. Okay, तो कंडक्शन में क्या हो रहा है कि heat transfer through matter without the actual movement of the molecule and substance और matter. Example iron rod heating. इसमें क्या है कि जैसे ये आयरन रॉड है, इसको हमने यहाँ से हीट करना शुरू किया, तो यहाँ पे क्या है कि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो यहाँ से उठ के यहाँ नहीं जाएंगे, ये बिना वहाँ पे गए ही क्या करेगा, ये ट्रांसफ़र करेगा अपना एनर्जी बगल वाले मॉलिक्यूल को, ये फिर से ट्रांसफ़र करेगा अपने बगल वाले को, और इस तरीके से ये एंड भी थोड़े देर में गर्म होना शुरू हो जाएगा। तो इसको हम बोलेंगे कंडक्शन, कंडक्ट कर रहे हैं बस। कन्वेक्शन क्या होगा, तो transmission of heat through actual movement of molecule of the medium. अब जैसे बॉइलिंग वाटर है, अब इसमें वाटर है, बॉईल करते हैं, आप देखते हो कि नीचे से बुलबुला की तरह कुछ ऊपर आ रहा है, ऊपर आ रहा है, ऊपर आ रहा है। तो ये क्या होता है कि इसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक्चुअली खुद मूव करते हैं, लाइक उनमें एनर्जी आ गया, वो ऊपर आ गया, फिर जिसका एनर्जी कम है वो नीचे बैठ गया, फिर धीरे वो भी बाद में एब्जॉर्ब कर लिया यहाँ से एनर्जी, तो फिर से वो ऊपर जाएगा, तो वो एक्चुअली में खुद ही मूव करते हैं। रेडिएशन क्या है, transmission of energy from one body to another without the aid of material medium. मतलब वैक्यूम में वैक्यूम में मूव करता है कुछ भी लाइक एनर्जी, तो उसको हम रेडिएशन बोलते हैं। इसके लिए मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। The energy transmission through space, जैसे स्पेस में कोई मीडियम नहीं है, लाइक एक्सोस्फेयर के भी जो ऊपर है वो स्पेस, उसमें कोई मीडियम नहीं है, फिर भी वहाँ पे हीट का ट्रांसफ़र होता है, तो वो रेडिएशन की वजह से होता है, ठीक है। फिर सोलर रेडिएशन है क्या? तो when the radiation is transmitted from the sun is called solar radiation. अब यहाँ पे सोलर लगा हुआ है तो सोलर का मतलब ही होता है सन, ठीक है। फिर सोलर कांस्टेंट है तो it is the energy falling in one minute on a surface of one square centimetre at the outer boundary layer of the atmosphere. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसका यूनिट क्या है ये भी याद रखना, और जो वैल्यू है इसका सोलर कांस्टेंट का क्या है वो भी याद रखना है। तो इसका जो यूनिट है वो calorie per square centimetre per minute है, और इसका जो वैल्यू है वो 1.94 है। ये 2 तक जाता है, लेकिन आपको जो पूछा जाएगा ना उसमें मार्क करके आपको यही आना है, क्योंकि ये स्टैंडर्ड वैल्यू 1.94 कैलोरी पर स्क्वायर सेंटीमीटर पर मिनट है, और पर स्क्वायर सेंटीमीटर यहाँ पे मीटर नहीं है, तो ये ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि what is black body and what is albedo. तो ब्लैक बॉडी क्या होता है कि कॉन्सेप्ट ये है ब्लैक बॉडी का कि यदि कोई भी बॉडी है उस पर किसी तरीके का आपने रे दिया या फिर कोई ही, हीट वेव या एनर्जी कुछ भी गया, वो जाके वहाँ पे पूरा पैक्ड हो जाए, मतलब उससे आप वापस आके नहीं निकले, तो उसको फिर हम बोलेंगे कि ये ब्लैक बॉडी है। तो कोई भी चीज़ कंप्लीट ब्लैक बॉडी नहीं होती, मतलब कि एक हाइपोथेटिकल बॉडी है, मतलब कुछ ना कुछ amount zero point zero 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 one percent ही निकल के आए, बट वो रिलीज़ करती है। लेकिन कॉन्सेप्ट ब्लैक बॉडी का यही है। It is an ideal hypothetical body which absorb all the electromagnetic radiation falling on it. It is perfect absorber and perfect radiator, ठीक है। फिर एल्बिडो क्या है? तो it is defined as the ratio between reflected radiation to the incident radiation on a crop field, snow, leaves, मतलब किसी भी मीडियम में, तो इसको हम एल्बिडो बोलते हैं। लाइक ये आपका मान लीजिए लैंड है, लैंड सरफेस, अब इस पे सन रेज आ रहे हैं, तो कितना अमाउंट इसका, मतलब कितना रेशियो में कितना अमाउंट इसका रिफ्लेक्ट होके वापस जाएगा रेडिएशन, वो उसका एल्बिडो वैल्यू होगा। और सबसे ज़्यादा एल्बिडो वैल्यू होता है वो किसका होता है? तो स्नो का होता है, ठीक है। जो हमारा क्रॉप फील्ड है उसका एल्बिडो क्या है? तो ट्वेल्व टू थर्टीन परसेंट हमारा एल्बिडो वैल्यू है क्रॉप का। टेम्परेचर क्या है? Temperature is the measure of speed per molecule of all the molecule of the body. Sorry, ये आप याद मत रखो।
यहाँ पे जो पीपीटी बनाया गया है उसमें कहीं कहीं पे थोड़ा मिस्टेक है, लेकिन मैं बता देती हूँ। टेम्परेचर क्या है, तो किसी भी बॉडी है, मतलब कोई भी बॉडी है, ये एक मेथड है, लाइक किसी भी बॉडी का हॉटनेस या कोल्डनेस आपको डिसाइड करना है तो वो टेम्परेचर में करेंगे। मतलब temperature indicate the hotness and coldness of any body. Like आप कहते हो कि 73 डिग्री सेंटीग्रेड ये हॉट है, तो ये इसको हम टेम्परेचर बोलेंगे, ये जो इंडिकेशन है इसको हम टेम्परेचर बोलेंगे। हीट है, it is the energy arising from random motion of all the molecules of the body. सारे मतलब कि किसी भी बॉडी में जो भी मॉलिक्यूल्स हैं उनका रैंडम मोशन की वजह से जो हीट जनरेट होगा, जो एनर्जी अराइज होता है, उसी को हम लोग हीट बोलते हैं। सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम एयर टेम्परेचर, कुछ पॉइंट्स हैं इसे देख लो कि मैक्सिमम एयर टेम्परेचर कब होता है, तो 1 पीएम से 4 पीएम के बीच में होता है। हम लोग क्या बोलते हैं, बारह, बारह बजे दिन को नहीं जाएंगे, बहुत गर्मी है, क्योंकि सूर्य का प्रकाश बिल्कुल आ, सर पे आ रखा है। लेकिन जो मेन गर्मी होता है ना, जब वो रिफ्लेक्ट होना लग, होने लगता है वो रेडिएशंस, तब मेन गर्मी फील होती है। तो 1 से लेकर 4 बजे तक मैक्सिमम एयर टेम्परेचर होता है और मिनिमम टेम्परेचर जो होता है वो जस्ट बिफोर द सनराइज होता है। There are 3 points of temperature which influence the growth of crop plant. These are termed as cardinal temperature. मतलब जो टेम्परेचर सबसे ज़्यादा क्रॉप प्लांट्स को अफेक्ट करता है उसको कार्डिनल टेम्परेचर बोलते हैं। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है, तो atmospheric pressure is the pressure exerted by a column of air with a cross section area of the given unit. किसी भी गिवन यूनिट पे के एक क्रॉस क्रॉस सेक्शनल एरिया पे कितना प्रेशर एग्जर्ट करता है एक कॉल्यूम ऑफ एयर, उसको हम बोलेंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ठीक है, अब बात करें साइक्लोन्स का, तो साइक्लोन क्या है, तो cyclone is a low pressure system. अब ये देख लीजिए, सॉरी, हाँ, आप ये देखो, ये कोई एरिया है, यदि यहाँ पे लो प्रेशर जनरेट हो गया बीच में, तो क्या होगा कि ये जो एयर है वो मूव होके यहाँ पे आना चाहेगी, यहाँ पे आना चाहेगी, तो इसकी वजह से ये साइक्लोन बनेगा। तो ये लो प्रेशर जनरेट क्यों होगा, तो यहाँ पे मतलब कि हीटिंग ज़्यादा हो गया इस जगह का, हीटिंग ज़्यादा होने की वजह से हीट हो गया, तो मॉलिक्यूल्स में क्या हो गया, मोशन आ जाएगा, तो वो रैंडम मोशन आएगा, वो धीरे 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 हीट होके वो ऊपर जाना शुरू कर देंगे। ठीक है, उसके मॉलिक्यूल, उसकी वजह से यहाँ का जो एयर मॉलिक्यूल है वो तो ऊपर चला गया, अब यहाँ पे लो प्रेशर जनरेट हो गया। अब अगल बगल के जो एयर होंगे उसको फील करेंगे ना, तो ये जो आसपास का एयर होगा वो यहाँ पे आएगा, उसी को हम लोग साइक्लोन बोलेंगे। When the isobar bar are circular or elliptical in shape and the pressure is lowest at the center, such a, uh, pressure system is called low or depression or cyclone. ठीक है, when isobars are circular Elliptical in shape and the pressure is highest at the centre, मतलब इसी का उल्टा हो गया कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रेशर हाईएस्ट हो गया, तो इसको हम लोग बोलेंगे एंटी साइक्लोन, मतलब जो साइक्लोन है उसका उल्टा हो गया, वो हो गया एंटी साइक्लोन, इसको बोलेंगे। ठीक है, अब विंड क्या है, तो air in horizontal motion is called wind. मतलब एयर धीरे धीरे, एयर तो हर जगह पे है, लेकिन जैसे ही हम एयर फील करना शुरू कर देते हैं, एक तरफ किसी एक मोशन में आ जाता है, किसी एक डायरेक्शन में एयर, तो हम लोग क्या बोलते हैं कि ये विंड है। The cooler air over the water start moving across the coast line from sea to land, this is called sea breeze. मतलब सी से लैंड की ओर, हम जिधर से आ रहा है एयर उधर का नाम देंगे, मतलब सी से एयर है वो आ रहा है लैंड की ओर, तो हम इसको बोलेंगे सी ब्रीज। यदि लैंड से एयर जा रहा है सी की ओर तो हम उसको क्या बोलेंगे, लैंड ब्रीज। ठीक है, अब कुछ लाइक टर्म्स हैं, like specific humidity, absolute humidity and relative humidity. मतलब ह्यूमिडिटी के थ्री डिफरेंट टाइप्स हैं। ह्यूमिडिटी क्या मेज़र करता है कि आपका एयर में कितना मॉइस्चर कंटेंट है उसको ह्यूमिडिटी बोलेंगे। अब ह्यूमिडिटी भी थ्री टाइप्स से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। स्पेसिफिक क्या है, तो it is the ratio of mass of water vapour in a sample of moist air. मतलब कि किसी भी वाटर वेपर में जो मॉइस्ट एयर है उसके रेशियो में कितना वाटर है उसको हम लोग बोलेंगे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। ठीक है, the total mass of sample it is expressed as K G of water vapour in K G of moist air. Sorry, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ है, ये जो पॉइंट है ये आ, हटना चाहिए, ये वाला, ये डिफरेंट नहीं है, सेम ही है। It is the ratio of mass of water vapour in a sample of moist air to total mass of the sample. अब ये सही हुआ। It is expressed as K G of water vapour in K G of moist air. फिर हो गया एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या है, तो एब्सोल्यूट हुआ मतलब कि जो रियल में है, एब्सोल्यूटली ट्रू मतलब कि जो रियल है, एक्चुअल में है। It is the ratio of mass of water vapour to the volume of moist air in which it is contained, it is called absolute. Absolute को भी जो हम करते हैं, मेजर करते हैं, उसको केजी पर मीटर में करते हैं। रिलेटिव क्या हो गया, तो it is expressed as the ratio of actual vapour pressure to the saturated vapour pressure. मतलब कि जो वेपर प्रेशर एक्चुअल में है और उसको किससे डिवाइड करेंगे, जो सैचुरेटेड वेपर प्रेशर कितना हो सकता है उससे, तो उसको हम बोलेंगे relative humidity. It is expressed in terms of percentage, the most common measure of atmospheric humidity. मतलब हम लोग एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी की बात करते हैं तो सबसे कॉमनली इसी की बात करते हैं, रिलेटिव ह्यूमिडिटी की। ठीक है, अब बात करते हैं वेपर प्रेशर डेफिसिट क्या है, ड्यू पॉइंट क्या है।